Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में दो फेजेस हर कोई बात करता है, एक बेयर रन, एक बुल रन। बेयर सीजन में जहाँ पे क्रिप्टोज परचेज करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है, जहाँ पे हम लोगों का फोकस होता है on the top altcoins and खरीदते वक्त हम लोग यही सोचते हैं कि market अभी नीचे जा रही है, अभी और अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिल सकती है। ऑन द अदर हैंड यहाँ पे Bull Season की हम लोग बात करते हैं जहाँ पे हम ऑलरेडी एंटर हो चुके हैं, वहाँ पे हर एक डिप एक अपॉर्चुनिटी की तरह काम करता है एंड यस, वो अपॉर्चुनिटी हम लोगों ने मिस आउट नहीं करनी चाहिए, what ever the reasons में भी। बट यहाँ पे Bull Season और भी बड़ा हो सकता है इस बार। एंड इसकी एक न्यूज़ जो है वो कल CHINA से निकल के सामने आई, उस न्यूज़ के बारे में भी डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हमने कुछ top altcoin जो है वो भी परचेज करे, अलग अलग कैटेगरीज में भी हम लोगों ने सर्च करा and we purchase approximately five cryptos. कौन कौन से वो क्रिप्टोज परचेज करें उसके बारे में आपको बताएंगे एंड साइमल्टेनियसली ये भी बताएंगे कैसे आप लोगों ने प्रिपेयर्ड रहना है इन दी market, because आज के टाइम में if you are planning to buy a crypto तो वो खरीदना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया फॉर एन इंडियन इन्वेस्टर। ये हम क्यों बोल रहे हैं, क्या सारी चीज़ें हैं, उसके लिए चलते हैं कॉइन मार्केट कैप में, market की बात करते हैं एंड देखते हैं कि ये अपॉर्चुनिटी जो market में दी है वो हम लोग कैसे अवेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल market है that is down 3.76%। Total market cap की बात करें Crypto Market की, that is 2.28 trillion dollars. Bitcoin के डोमिनेंस की बात करें, अब ये हम लोग क्यों बात करते हैं, because this is one of the most important factor. वो यहाँ पे बढ़ता हुआ चल रहा है, 54.2% बिटकॉइन का डोमिनेंस है, which is good for the cryptocurrency market, क्योंकि ये बताता है कितना पैसा जो है वो इनफ्लो आ रहा है इन दी cryptocurrency market. यस, यहाँ पे बिटकॉइन आज के टाइम में राइज जरूर हो सकता है, बट उसी के साथ साथ जब बिटकॉइन अपना पीक बनाएगा we know कि एक ऑल्ट सीजन आता है एंड उस चीज़ का वेट हर रिटेल इन्वेस्टर बहुत अच्छे से करता है, बट उसके लिए हमने प्रिपेयर्ड भी रहना है। वेल, फिलहाल कल बिटकॉइन एंड इथीरियम को लेके एक मेजर न्यूज जो है वो CHINA से सामने आई, जहां पे बिटकॉइन एंड इथीरियम के ईटीएफ जो है वो अप्रूव करे गए। हांगकांग से ये न्यूज थी एंड इसके बारे में हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस भी करा इन आर टेलीग्राम चैनल। अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं करा है तो वो कर लीजिए, वहां पे ऐसी अपडेट्स हम टाइमली आपको देते रहते हैं। Bitcoin Ethereum rise as Hong Kong Bitcoin ETF applicant say they have been approved. And यहाँ पे एक वीडियो भी सामने आया जहां पे दिखाया गया कि हांगकांग में अब इसकी एडवर्टाइजिंग जो है वो शुरू हो गई है, यानी ईटीएफ्स की एडवर्टाइजिंग जो है वो शुरू हो गई है। ईटीएफ्स के अप्रूवल के बाद क्या होता है ये हम सब लोग जानते हैं। यूएस में जहां पे ईटीएफ्स अप्रूव हुए उसके बाद बिटकॉइन का प्राइस कैसे शूट अप हुआ वो हम सब ने अपनी आंखों से देखा। Bitcoin making a new all time high before bitcoin halving, बहुत मेजर ये चीज़ है, बट यस लोग इसमें फोकस नहीं कर रहे हैं आज के टाइम में। हाल्विंग की हम लोग बात करें, आप 3 दिन दूर हैं, यहाँ पे आप क्वेश्चन आता है क्या हमने इन लेवल्स में परचेज करना चाहिए क्रिप्टोज को।
या market में एक और डिप की हम लोग वेट कर सकते हैं। वेल, जब भी हम लोग Bull Season में होते हैं ये अपॉर्चुनिटी होती है। Simultaneously we are not ignoring the fact कि यहाँ से इसराइल से जो है वो रिटेलिएशन भी जा सकता है towards Iran. Iran and Israel की बढ़ती टेंशंस, वहीं पे एक रिटेल इन्वेस्टर जो है वो कंफ्यूज है कि क्या करें, बिकॉज फ्यूचर किसी ने भी नहीं देखा। एंड ये एक ऐसा फैक्ट है जिसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। Will it happen, will it not happen, बहुत सारे इफ्स एंड बट्स यहाँ पे जरूर हैं, बट उसी के साथ साथ हम लोग कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी जो आज के टाइम में मिल रही है वो मिस आउट कर रहे हैं। सो हम लोगों ने क्या करना चाहिए एंड मैंने पर्सनली यहाँ पे क्या करा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। बिटकॉइन का करंट प्राइस की अगर हम लोग बात करें, it is sixty two thousand six hundred and thirty six dollars. Irrespective of the price of bitcoin, हम यहाँ पे वीकली जो है वो बिटकॉइन को परचेज कर रहे हैं। यस, वी इंश्योर कि एवरी संडे हम लोग थोड़ा बहुत बिटकॉइन यहाँ पे परचेज करें for a long term hold. Short term के लिए हम लोग बिटकॉइन को ऑलरेडी परचेज कर चुके हैं, दो अलग-अलग वॉलेट में हमने बिटकॉइन रखे एंड जिसके बारे में आपको हमने डिटेल में बताया। तो अगर हम बिटकॉइन को यहाँ पे साइड में रख देते हैं बिकॉज वो हम एज इट इज परचेज कर रहे हैं रिस्पेक्टिव ऑफ द प्राइस। यहाँ पे कुछ ऐसे top altcoins हैं जो काफ़ी अच्छा यहाँ पे फॉल हुए। यहाँ पे अगर हम सोलाना की बात करें, 11.78% down in the last 24 hours. Last 7 days में देखते हो अप्रॉक्सीमेटली 25%। डेफिनेटली आज के टाइम में आप लोग ये बोल सकते हो कि top altcoins में उतनी गिरावट जो है वो देखने को नहीं मिली है जितना हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। यहाँ पे अगर हम कार्डानो की भी बात करें, 45 सेंट्स के आसपास चल रहा है। 40 सेंट्स या 38 सेंट्स इज अ लेवल जहां पे हम लोग देखेंगे एडीए को और एक्यूमुलेट करना। AVAX on the other hand nine dollars का हमने परचेज करा था। It makes absolutely no sense in buying AVAX at thirty four dollars. And ये जो क्वेश्चन है वो आपने अपने आप आंसर करना पड़ेगा। आप लोगों ने प्रीवियसली कोई crypto किस लेवल में परचेज करा था एंड अकॉर्डिंगली आप लोग यहाँ पे एनालाइज करना पड़ेगा क्या ये वो टाइम है to buy that altcoin. And definitely ये एक मौका है, ये एक मौका है to lower down your buying price अगर आपके पास फंड्स हैं। और फंड्स किसी से आपने उधार नहीं लेने, किसी दोस्त से या किसी रिलेटिव से पैसे मांग के Crypto Market में नहीं डालने, because that is the last thing you want to do. जहां पे हम बुल रन एक्सपेक्ट करते हैं, अगर वो नहीं आया उतना फ्लैम्बॉयंटली या आप लोग अपने क्रिप्टोज को सेल ऑफ नहीं कर पाए, यू विल बी स्टक। इस चीज का ध्यान जरूर रखिएगा। बट यस, मौका अभी भी सामने है। top altcoins अगर आपकी बाइंग प्राइस से नीचे है, गो एंड बाय इट अगर आपको यहाँ पे लगता है कि वो आपने परचेज करना है। वेल, हमने भी यहाँ पे एक टॉप altcoin परचेज करा एंड ये दिस इज नो ब्रेनर। हम लोग जहाँ पे arbitrum को टारगेट कर रहे थे काफी टाइम से, वन डॉलर ट्वेंटी फाइव सेंट्स हमारा पहला buying price of arbitrum. Yes, token unlocks की न्यूज यहाँ पे सामने आई, उसके बाद हमने arbitrum को थोड़ा और परचेज करा। दो लॉट्स और बचे थे जो दोनों के दोनों हमने यहाँ पे परचेज करा at around 90 cents, 95 cents to be exact. वहां पे हमने arbitrum को परचेज करा एंड हमने अपना बाइंग प्राइस जो है वो नीचे लेकर आया है arbitrum में। एंड यही चीजें हैं जो आप लोगों ने करनी है। बहुत ही बेसिक चीज है, कोई नई चीज नहीं है जो हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं। These are the basic rules while investing. Market जब भी आपको अपॉर्चुनिटी दे, ग्रैब इट। यहाँ पे आप लोगों को मौका देखना है एंड उस मौके का कैसे फायदा उठाना है, that is up to you.
हमने arbitrum यहाँ पे परचेज करा to lower down our buying price and काफी हद तक हम उस लेवल में आ गए हैं जहाँ पे अब हम लोग ये इंश्योर करते हैं कि arbitrum में हमें अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। साइमल्टेनियसली अगर हम lowcap क्रिप्टोज की तरफ चलें या उन कैटेगरीज की तरफ चलें जिसमें हम लोग बाइंग कर रहे थे, वहां पे डिप थोड़ा और ज्यादा देखने को मिला है। जितना आप नीचे जाओगे, जितने lowcap क्रिप्टोज में जाओगे, वहां पे डिप उतना ज्यादा बढ़ता है, यस गेन भी उतना ज्यादा बढ़ता है। गेमिंग क्रिप्टोज में अगर हम लोग आते हैं तो ये एक ऐसी कैटेगरी है जो काफी ज्यादा पंप हुई थी इन दी एंड ऑफ 2023। उसी के साथ साथ बीच में एक और पंप हमें गेमिंग क्रिप्टोज में देखने को मिला था। आज के टाइम में जहां पे गेमिंग क्रिप्टोज डाउन है, लास्ट सेवन डेज की अगर हम लोग बात करें, Immutable X is down 33.10%। लोग परचेज करने की नहीं सोच रहे, बिकॉज होता क्या है, जब भी market में dip आता है हमारे माइंड में एक कंफ्यूजन होती है, यार हम लोग lowcap क्रिप्टोज परचेज करें या शांति से हम लोग बिटकॉइन में इन्वेस्ट कर लेते हैं, बिकॉज वो सबसे ज्यादा सेफ यहाँ पे नजर आता है। So people go and purchase bitcoin. यहाँ पे lowcap क्रिप्टोज की तरफ वो नहीं देखते हैं जहाँ पे वो अपॉर्चुनिटी हम लोगों के एग्जैक्टली सामने, and yes we miss out on these opportunity while are way up. यहाँ पे हम लोगों ने इम्यूटेबल एक्स को थोड़ा बहुत परचेज करा, यहाँ पे हमने गाला को परचेज करा। गाला जो आज के टाइम में है अराउंड थ्री सेंट्स, वो हमने यहाँ पे परचेज करा 38.02% डाउन। भी हमने यहाँ पे जरूर स्किप करा। तो ये तीन क्रिप्टोज हमने परचेज करे, Immutable X, Gala and Arbitrum. But that is not the end of the list. Then we went to the other category जहां पे हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी थी, that is the AI category. AI में भी बात करें तो यस, इनके प्राइस जो है वो फॉल हुए। यहाँ पे अगर हम नियर की बात करें, लास्ट सेवन डेज में 32.57% हम लोगों ने नियर को परचेज नहीं करा क्योंकि हमारा buying was at around one dollar यहाँ पे, बट हमने थोड़ा बहुत एओस नेटवर्क को परचेज करा जो आज के टाइम में 65 सेंट्स का चल रहा है। जब हमारी आंखों के सामने एक crypto ये टोकन आया था तब इसका प्राइस वाज अराउंड 80 सेंट्स के आसपास। To bring down our buying price हमने यहाँ पे एओस को परचेज करा। एओस के बारे में आप और भी रिसर्च कर सकते हो। इनफैक्ट सारे crypto जो आपके पोर्टफोलियो में है या जो हम बता रहे हैं या कोई और बताता है, उसमें आपकी थॉरो रिसर्च होनी चाहिए। किसी के कहने पे कोई भी crypto आपने परचेज नहीं करना है। वेल, हम लोग ने यहाँ पे एओस को परचेज करा, ऑल्दो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी और भी थी। चाहे हम बात करें आर्खरम की, Arkhram is a good token in the market, इसको नजरअंदाज ना करें। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हो, go and study about it. Arkhram एक ब्यूटी है एंड यस, हम लोग डेफिनेटली यहाँ पे आर्खरम की तरफ देखते भी हैं। आर्खरम हमारे पोर्टफोलियो में भी है, बट उसी के साथ साथ पाल भी है, जीरो एक्स जीरो भी है। तो market में ये अपॉर्चुनिटी मिली। पाल अब यहाँ पे 41% डाउन है, बट हमने परचेज करा नहीं करा बिकॉज हमारा previous buying was not at this level. हम लोगों ने इससे भी कम में पाल में इन्वेस्ट करा। तो यस, ये कुछ चीजें हैं जो आपने देखनी है। इट इज नॉट नेसेसरी कि आप सारे के सारे क्रिप्टोज परचेज करो जो आपके पोर्टफोलियो में है। कुछ ऐसे crypto जरूर होंगे जो आपकी बाइंग से नीचे होंगे।
उनमें ज़्यादा फोकस करें अगर उनके बारे में कोई पर्टिकुलरली नेगेटिव न्यूज सामने नहीं आ रही है। The last category which we went to was RWA. अब RWA में अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे एवैक्स हमारे पास है, लिंक हमारे पास है, ICP, वी चेन हमारे पास है, क्योंकि ये सारे वो क्रिप्टोज हैं जो हम परचेज कर रहे थे during the bear run, and bear run में इनका प्राइस इनसे भी कम चल रहा था, तो keep that in mind. But हम RWA की बात करें तो यहाँ पे हमने एक नया टोकन जो है वो ऐड करा अपने पोर्टफोलियो में, which is called as Dusk. Dusk currently चल रहा है 35 सेंट्स का। अब ये क्यों परचेज करा? वेल, इसके बारे में काफी न्यूज, काफी लोगों ने इसके बारे में बात करी। Simultaneously when we researched about it, yes, इतना बुरा टोकन जो है वो market में नहीं है। RWA की जहां पे हम लोग बात करते हैं, डेफिनेटली ऑन्डो हम लोग देखते हैं, वी चेन हम लोग देख सकते हैं, दोनों हमारे पास ऑलरेडी हैं काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में। We don't want to get into that zone जहां पे हम लोग वही crypto दोबारा परचेज करते हैं at a higher price. In fact उससे बेटर ये है कि हम लोग एक नए crypto की तरफ चले, नए टोकन की तरफ चले। So yes, we purchase Dusk. Dusk की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो previous all time high of Dusk was one dollar and seventeen cents जो उसने टच करा था इन 2021 जब हमने लास्ट Bull Season देखा था। बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम लो की, that was around 1 cent जो इसने टच करा था इन 2020। So yes, we included Dusk in our portfolio. एक ऐसा टोकन जिसमें हम लोग थोड़ा बहुत रिस्क जरूर लेते हैं। कोई नया टोकन जब आप लोग एंटर करते हो तो डेफिनेटली वो रिस्क हमेशा रहता है अनटिल अनलेस आपकी खुद की रिसर्च उसमें ना हो। बट द मेजर पॉइंट है, ये तो हमने परचेज कर लिए, तो क्या इसका मतलब आप market में हम लोग और correction का वेट नहीं कर रहे हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एंड इसी के साथ बात करेंगे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम की जो एक इंडियन crypto इन्वेस्टर आज के टाइम में फेस कर रहा है। एंड यस, कोई भी इसके बारे में बात नहीं कर रहा। The problem is USDT. USDT हम लोग कहां से परचेज करें? ऑन रैम्प से अगर हम लोग परचेज करने जाते हैं कल की डेट में, यहाँ पे ऑन रैम्प में जो प्राइस चल रहा था ऑफ USDT was 96 Indian rupees, जो कि काफी ज्यादा है। यहाँ पे हम ये जरूर जानते हैं कि इंडिया में किसी भी एक्सचेंज से जब आप USDT परचेज करते हो तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पे ज्यादा पे करते हो। We were expecting somewhere around 90 rupees, but 96 rupees का यहाँ पे USDT चल रहा था। That shows कि यहाँ पे जो डिमांड है USDT की वो इंक्रीज हो रही है। That shows कि यहाँ पे लोग जो हैं वो अभी परचेज करना चाह रहे हैं वो क्रिप्टोज को जो आज के टाइम में market में फॉलो है। एंड यस, एक अच्छा साइन है for the cryptocurrency market if you are already holding the cryptos. Again यहाँ पे हम और स्ट्रेस नहीं कर सकते इस चीज़ को। अगर आपके पास और फंड्स नहीं है to put in the market, आप लोग और फंड्स अरेंज मत करो। अगर आपने उतना इन्वेस्ट कर लिया जितना आप इनिशियली सोच रहे थे to invest in the cryptocurrency market, well sit back, relax and enjoy this journey. उसके अलावा कोई और ऑप्शन आपके पास नहीं है, because bitcoin यहाँ पे काफी ऊपर जा सकता है। हमारे टारगेट्स यहाँ पे डेफिनेटली बिटकॉइन के हैं somewhere around one lakh twenty five to one lakh fifty thousand dollars. But क्या बिटकॉइन यहाँ पे टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स जा सकता है? Well, it is not off the cards. वो भी पॉसिबल है आज के टाइम में, जहां पे CHINA भी अब वापस आ गया है in the cryptocurrency market.
अब यहाँ पे फाइट है बिटवीन CHINA एंड यूएस, दो ऐसी मेजर कंट्रीज जिनके एसेट मैनेजर्स यहाँ पे बिटकॉइन को परचेज करेंगे। CHINA यहाँ पे इथीरियम को भी परचेज करेगा, एक्चुअली उनके एसेट मैनेजर्स यहाँ पे इथीरियम को परचेज करेंगे। बट उसी के साथ यहाँ पे हम लोग Macro Economic Conditions भी देखते हैं। इसराइल एंड ईरान, दो ऐसी कंट्रीज जिनके बीच में टेंशन जो है वो बढ़ती जा रही है। अगर इसराइल यहाँ पे रिटेलिएट करता है तो डेफिनेटली हम लोग और डिप देख सकते हैं इन द cryptocurrency market. तो उसके लिए हम लोग कैसे प्रिपेयर्ड है? जो भी पैसा हमने इन्वेस्ट करा है आज के टाइम में उसका 25% अभी भी हम लोग संभाल के रख रहे हैं इन USDT, जस्ट इन केस यहाँ पे कुछ चीजें होती हैं तो हमारे पास यहाँ पे फंड्स हैं टू बाय दोज क्रिप्टोज। उन क्रिप्टोज की जो अब हमारे पोर्टफोलियो में, वो क्रिप्टोज की जिसमें हम लोग एक अच्छा खासा प्रॉफिट देखते हैं, उसमें अगर और डिप आता है from our previous buying price तो डेफिनेटली वहां पे हम लोग बाइंग कर सकते हैं। एंड ये चीज कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। यस, market ये अपॉर्चुनिटी दे रही है, but that does not mean कि एक लास्ट एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी है फ्रॉम द market. ऐसी अपॉर्चुनिटीज market देती है, be it a bear season और अ Bull Season, market हमेशा ही अपॉर्चुनिटी देती है। All you need to do is stay updated, updated on your portfolio. कौन सा crypto किस लेवल में आप लोगों ने प्रीवियसली परचेज करा है वो आपके पास कहीं लिखा हुआ होना चाहिए। Only then you can take advantage of these dips. अगर वो आपके पास नहीं है, कहीं पे भी आपने नोट डाउन नहीं कर रखा है, यू विल बी कंफ्यूज। आप लोग यहाँ पे फिर देखोगे कि लास्ट सेवन डेज में कौन सा सबसे ज़्यादा फॉल हुआ है, उसको परचेज कर लेते। वेल, वो भी एक स्ट्रैटेजी है, बट बेटर इज कि यहाँ पे आप लोग अपने पोर्टफोलियो को लिख के रखें। कहीं पे नहीं तो कॉइनगेको, सीएमसी दोनों ऐसे फ्री के सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आप अपना पोर्टफोलियो बना सकते हो। इनफैक्ट अपने पोर्टफोलियो को मैनेज कर सकते हो। वहाँ पे आपको किसी भी वॉलेट के साथ उसको लिंक नहीं करना, मैनुअली आप एंटर करके यू कैन स्टे अपडेटेड। कौन सा crypto किस लेवल में परचेस करा है, कितना टोटल प्रॉफिट आपको हो रहा है, वो सारी चीजें वहां पे आपको देखने को मिल जाती है। साइमल्टेनियसली एज वी ऑलवेज से, अपने क्रिप्टोज की सेफ्टी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The first thing which we do while buying a crypto is कि हम उनको ट्रांसफर करते हैं in the cold storage wallet. किसी भी एक्सचेंज में हम लोग अपने क्रिप्टोज को स्टोर करके नहीं रखते, बिकॉज एक्सचेंज यहाँ पे होते हैं टू ट्रेड, एक्सचेंज यहाँ पे होते हैं to buy a crypto from another crypto. But storing your crypto you need a cold storage wallet, and yes वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जहां पे ऐसी Macro Economic Condition है, व्हाट विल हैपन टुमारो कोई कुछ नहीं कह सकता। You should be prepared for the both side. यहाँ पे अगर इसराइल यहाँ पे कुछ रिटेलिएट करता है, you should have USDT, because वो मौका भी काफी इंटरेस्टिंग होगा जो market आपको प्रोवाइड करेगी। साइमल्टेनियसली अगर आप नए आए हो Crypto Market में, डू नॉट पैनिक। काफी नए इन्वेस्टर जो है वो market में आते हैं, आंख बंद करके वो क्रिप्टोज को परचेज करते हैं ये सोच के कि सब लोग तो यही बोल रहे हैं कि अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा। Well that is the biggest mistake, because अगर आप ऐसा करते हो उन क्रिप्टोज में 10% का भी फॉल आता है, you are the first one जो market को छोड़ के बाहर चला जाएगा। ज्यादा पैसे ना इन्वेस्ट करें, इसीलिए हम लोग कहते हैं सोच समझ के अपनी रिसर्च करके ही क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करें, एंड यस पेशेंटली होल्ड करके चले। जहां पे इतनी बड़ी मेजर न्यूज आई फ्रॉम CHINA, यूएस का हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, जहां पे यूएस के asset managers are buying bitcoin, डेफिनेटली ये Bull Season जो है वो काफी बड़ा हो सकता है। ये भी बोल सकते हैं हम लोग कि अभी तो हमने जस्ट स्टार्ट करा, अभी हमने वो मेजर रन नहीं देखा जो हमने प्रीवियस Bull Season में देखा था, जहां पे एक महीने में Cardano from 30 cents to three dollars गया, जहां पे एक महीने में शिबा इनु ने 1000% का यहाँ पे प्रॉफिट दिया। वो सीजन जहां पे चेन लिंक, पोल्का डॉट, ऑलमोस्ट सारे क्रिप्टोज यहाँ पे पंप हुए। वो सीजन जहां पे नए क्रिप्टोज ने आउट परफॉर्म करा पुराने क्रिप्टोज को, चाहे हम यहाँ पे पॉलीगॉन मैटिक की बात करें, चाहे हम सैंडबॉक्स की बात करें, एक्सी की बात करें, चाहे हम शिबा की बात करें। सो यस, अभी भी टाइम है market में, अभी भी वो अपॉर्चुनिटी जो है वो हमें मिलती है। Yes, there is a difference between buying in a bear market and a bull market, but वो आप तभी कर पाओगे जब आपका पोर्टफोलियो आपके सामने होगा and you will be sitting calmly and deciding क्या मैं और फंड्स डाल सकता हूं या नहीं डाल सकता। फोर्स कोई भी नहीं करेगा आपको to put in funds, force कोई भी नहीं करेगा to buy a particular crypto. वो रिसर्च आपकी होनी चाहिए, वो कैपेसिटी आप ही डिसाइड कर सकते हो कि कितना फंड्स आपने इन्वेस्ट करना है। बट मेरी माने तो ज़्यादा पैसे ना डालें, थोड़ा बहुत पैसे डाल के एंजॉय करें ये जर्नी। वेल, अगर वो क्रिप्टोज पंप होते हैं you will get the profit, but अगर वो क्रिप्टोज डंप होते हैं you will not be scared and आप लोग इनफैक्ट ये जर्नी को एंजॉय करेंगे। सोच समझ के करें जो भी आप नेक्स्ट स्टेप उठाओगे in the cryptocurrency market, because that will affect your portfolio, not mine. ये चीज जरूर ध्यान रखिएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.